हमारे साथ जूरे रहने के लिए ग्यान ट्यूप चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिये क्या आप भी अपने फोन में किसी का भी कॉल आये तो उसका नाम बोले ऐसा सेटिंग करना चाहते हैं आप जानना चाहते हैं कि किसी का भी call आने पे उसका नाम बोल कर बताए ऐसा setting हम कैसे कर सकते हैं तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए Hello, Namaste, मैं आपके पास कोई भी call करता है तो जो भी call करेगा उसका जो name है वो आपके phone में announcement होगा आपके phone में बोलेगा कि किसका call आया है तो यह कैसे हम कर सकते हैं वही इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने phone पर आ जाए और यहां पर मैं आपको जिस तरह से steps करके दिखा रहा हूं उसी तरह से आपको भी करना है सबसे पहले आपको अपने phone के dialer पर जाना है यहां पर आप देख सकते हैं यह हमारा Google dialer है अभी जितने भी नए phone से उसमें सबी phone से गूगल का dialer ही आ रहा है तो आपको इसे open कर लेना है Google dialer को और open करने के बाद यहां पर आपको सबसे पहले right hand सारी में ऊपर में 3 dot दिखता है यहां पर आपको क्लिक करना है और settings पर आपको जाना है अब settings पर जाने के बाद यहां पर सबसे नीचे आपको एक option मिले नाउंसमेंट देख सकते हैं इसपर आपको क्लिक करना है कलिक करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं Announce caller ID यहां पर क्लिक कीजी और Always का जो option दिया हुआ है इसपर क्लिक कीजे और अब यहां हमारा setting हो गया है complete यहां से बना बैक आ जाते हैं और अब कोई भी call करेगा तो जो भी नेम से वो सेव होगा, उसका नेम जो है वो अनाउंसमेंट होगा. तो कहीं भी फोन रखा हुआ रहेगा, तो हमें पता चल जाएगा कि किसका कॉल आ रहा है. और अगर नेम नहीं सेव होगा, तो नंबर आपको बताएगा. चलिए इसे टेश्ट करने के लिए हम अपने दूसरे फोन से इस पर कॉल करके आपको दिखा देते हैं. तो चलिए यहाँ पर हम कॉल करते हैं. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह हमने कॉल किया. तो देख सकते हैं यहाँ पर किस तरह से अनाउंस्मेंट हो रहा है कॉल कट कर देते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर जिसका भी कॉल आ रहा था उसका नेम यहाँ पर अनाउंस्मेंट हो रहा था तो इसी तरह के से आप भी इस feature को इस्तमाल कर सकते हैं